दोस्तों, गर्मी के मौसम में अपने खरगोश को क्या क्या खिलाएं, उन्हें कहाँ रखें, पूरे दिन उनकी केयर कैसे करें, ऐसे ही काफ़ी सारा कमेंट देखने को मिल रहा था। तो गाइज आज हम इस वीडियो में देखेंगे और जानेंगे कि ज़बरदस्त गर्मी के मौसम में हम अपने पेट Rabbit की केयर कैसे करें, चाहे वो एक दिन का बच्चा हो या फिर बड़ा खरगोश हो या फिर प्रेग्नेंट मादा खरगोश, और गर्मी में उसे क्या क्या खिलाएँ जिससे उसे लू लगने से, हीट स्ट्रोक लगने से बचाया जा सके और पूरे दिन रात हमारा खरगोश गर्मी में सेफ रहे और हेल्दी रहे। तो गाइज अगर आपके पास भी खरगोश है तो बने रहिए इस वीडियो में बिना स्किप किए हमारे साथ एंड तक। इस वीडियो में आज आपकी काफ़ी सारी डाउट गर्मी में खरगोश के रखरखाव को लेकर क्लियर होने वाली है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आर के मौर्य और आप देख रहे हैं RK pet rabbit and animals. दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube चैनल पर मेरे दिल से हार्दिक स्वागत है। गाइस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरा आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं या पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन प्रेस करके ऑल पर कर लीजिए, जिससे हमारे वीडियो की हर अपडेट आपको सबसे पहले मिलती रहे। क्योंकि गाइज मैं Rabbit से रिलेटेड वीडियोज ही बनाता हूँ और आपको हमेशा यहाँ Rabbit से रिलेटेड कुछ ना कुछ देखने और सीखने को मिलेगा। तो चलिए गाइज बिना देर किए आज की वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले हम जानते हैं कि अपने खरगोश को गर्मी में पूरे दिन कैसे रखना चाहिए, चाहे वो बच्चा हो या बड़ा फिर या प्रेग्नेंट खरगोश जो गर्मी में सेफ है। तो गाइज सबसे पहले हम जानते हैं कि पूरे दिन खरगोश को गर्मी में कैसे रखें। नंबर वन, गाइज अगर आपकी मादा खरगोश ने बच्चे दिए हैं और वो अभी एक हफ्ते से छोटे हैं और उनकी आँख नहीं खुली है तो आप बच्चों को कहीं ऐसी जगह रखें जहाँ गर्मी बहुत ज़्यादा ना हो और वहाँ खिड़की वगैरह से डायरेक्ट धूप ना आती हो। और आप बच्चों को गर्मी में बहुत ज़्यादा कॉटन यानी रुई में कवर करके ना रखें। आप बच्चों को हल्के फुल्के कॉटन में ही रखें जिससे उन्हें बहुत ज़्यादा गर्मी ना लगे। और आप बच्चों को बार बार टच ना करें, नहीं तो गर्मी में आपका हाथ कभी ठंडा हो सकता है या फिर कभी गर्म, जिससे बच्चों को सर्द गर्म भी लग सकता है। और अगर आप बच्चों को बार बार टच करेंगे तो मादा खरगोश नाराज़ भी हो सकती है, आपको गुस्से में आकर काट भी सकती है या फिर बच्चों को दूध ही नहीं पिलाएगी, जिससे आपको उसे पकड़ कर पिलाना होगा। इससे आपको काफ़ी दिक्कत होगी। इसलिए आप पूरे दिन बच्चों को नेस्ट बॉक्स में ही रहने दें और एक या दो बार ही बच्चों को टच करें। नंबर टू, आप अपने खरगोश के या उसके बच्चों के साथ जो एक महीने के हो चुके हैं, खेलना चाहते हैं, मस्ती करना चाहते हैं, उन्हें पेटिंग करना चाहते हैं, तो आप उन्हें सुबह में सात से आठ बजे तक बाहर रख सकते हैं, उनके साथ मस्ती कर सकते हैं। उसके बाद ज़्यादा धूप तेज हो तो आप उनके साथ रूम के अंदर ही खेलें, बाहर बिल्कुल भी ना रखें, नहीं तो उन्हें लू यानी गर्म तेज हवाएं लगने की वजह से हीट स्ट्रोक लग सकता है, भले ही आप बाहर छाया में अपने खरगोश को रखते हों। और गाइस पूरे दिन आप चाहे गर्मी का मौसम हो या फिर ठंडी का मौसम, अपने खरगोश को कैद करके कभी भी ना रखें। उन्हें गर्मी का मौसम है तो सुबह और ठंडी का मौसम है तो दस बजे से लेकर चार बजे तक के बीच में दौड़ने, उछलने, कूदने के लिए जरूर छोड़ें। गाइस जिनके पास Rabbit है उन्हें तो अच्छे से पता ही है, लेकिन जो भाई बहन नए हैं, पहली बार खरगोश अडॉप्ट किया है, उन्हें ये सब बातें बहुत कम ही पता होती है कि हमें हमेशा अपने खरगोश को केज या पिंजरे में कैद करके नहीं रखना चाहिए, नहीं तो उन्हें गैस वगैरह की भी प्रॉब्लम हो सकती है। इसलिए गाइज आपको ज़बरदस्त ठंडी हो या भयंकर गर्मी, इसके डर से आपको अपने खरगोश को हमेशा कैद करके नहीं रखना है।
उनको कुछ घंटों के लिए सही टेम्परेचर देखकर उछलने कूदने के लिए ज़रूर छोड़ देना है, जिससे आपका Rabbit अपने आप को काफ़ी रिलैक्स कर पाएगा और चाहे ठंडी हो या गर्मी, आसानी से सर्वाइव कर पाएगा। नंबर थ्री, अगर आपके पास मादा खरगोश है और वो प्रेग्नेंट है, तब आप उसे 21 से 30 डिग्री टेम्परेचर तक की गर्मी में ही रखने की कोशिश करें और आप उसे बहुत ज़्यादा गर्मी में ना दौड़ाएं, ना ही उसके साथ बहुत ज़्यादा छेड़छाड़ करें। आप उसे ज़्यादा से ज़्यादा अकेला और शांत माहौल में ही रखें, जिससे वो अपने पैर लंबे करके आराम से रिलैक्स होकर सो सके और समय आने पर स्वस्थ एवं हेल्दी बच्चों को भी जन्म दे सके। और अगर ज़बरदस्त गर्मी है तो आप कभी भी अपनी मादा खरगोश का ब्रीडिंग ना करवाएं, जो आपकी मादा खरगोश के लिए काफ़ी बेटर रहेगा। नहीं तो गाइज गर्मी से उसके बच्चों को और उसको मैनेज करने में आपको काफ़ी प्रॉब्लम फेस करना पड़ेगा। और गाइज अब बात करते हैं कि ज़बरदस्त गर्मी में अपने खरगोश को पूरा दिन क्या क्या डाइट देना चाहिए, उन्हें क्या क्या खिलाना चाहिए। नंबर वन, गाइज अगर खरगोश के बच्चे की आंख नहीं खुली है तब आप उन्हें सिर्फ उनकी माँ के पास ही रहने दें। उनकी माँ दोनों टाइम अपने बच्चों को प्रॉपर तरीके से मिल्क फीडिंग करा देगी, आपको उन्हें कुछ भी खिलाने पिलाने की ज़रूरत नहीं है। नंबर टू, अगर आपके पास खरगोश के पंद्रह दिन के बच्चे हैं तो आप उन्हें हरा नरम चारा वगैरह दे सकते हैं। और गाइस खरगोश के पंद्रह से तीस दिन के बच्चों को क्या क्या खिलाना चाहिए और क्या नहीं खिलाना चाहिए, इस पर भी हमने वीडियो बनाया हुआ है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जाकर देख सकते हैं। नंबर थ्री, गर्मी के मौसम में आप अपने खरगोश को पूरा दिन हरी घास जैसे दूबा घास, रिजका, तिमोथी और इन सब का है यानी सूखी घास खिला सकते हैं। लेकिन गाइस ज़बरदस्त गर्मी के सीजन में आपको इनमें से काफ़ी घास ऐसी भी हैं जो नहीं भी मिलेगी, लेकिन आपको दूबा घास हमेशा मिलेगा, जैसा कि गाइस आप लोग स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। और इस घास को खरगोश गर्मी में बहुत ही ज़्यादा खाना पसंद करते हैं। आप अपने खरगोश को इन्हें अनलिमिटेड मात्रा में दे सकते हैं। इसे खाने से आपके खरगोश को कभी भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। बस आपको ये सब घास देने से पहले इसे साफ पानी से अच्छी तरीके से धोकर ही देना है। और आप गर्मी में अपने खरगोश को 80 परसेंट से 85 परसेंट तक इसे खिलाते हैं तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। और आप 20 परसेंट अपने खरगोश को फल, फ्रूट, ट्रीट, सब्जियां, नरम पत्तियां भी पूरे दिन खिलाइए। आपको पानी वाला फल, फ्रूट, ट्रीट, सब्जियां ज़्यादा देना चाहिए। जैसे इस मौसम में आपको आसानी से तरबूज मिल जाता है, खरबूज भी मिल जाता है, खीरा, अंगूर, सेब, करेमुआ, सनई के पत्ते, मकई के पत्ते या फिर भुट्टे के पत्ते, कच्चे भुट्टे भी आप दे सकते हैं। और हरी धनिया, मेथी के पत्ते, पालक, पंपकिन यानी कोहड़ा, इसका बीज निकालकर ये सब चीज़ें आपको 20 परसेंट तक बदल बदल कर अपने खरगोश को पूरे दिन में हरी घास और हे के साथ देना चाहिए। बस आपको इन सब चीज़ों में से किसी भी एक चीज़ को बहुत ज़्यादा या अनलिमिटेड मात्रा में अपने खरगोश को नहीं खिलाना है, लिमिट में और बदल बदल कर ही देना है। नहीं तो बहुत ज़्यादा हो जाने पर आपके खरगोश के हाजमे का इशू आ सकता है, उसका लेटरिन पतला हो जाएगा, जिससे उसे काफ़ी प्रॉब्लम हो सकती है। और गाइज आपको हमेशा अपने खरगोश को पूरे दिन पानी देकर रखना है। कहने का मतलब है कि आप उसके पास हमेशा पूरे दिन साफ और ताज़ा पानी ज़रूर रखें, जिससे उसकी बॉडी में पानी की ज़रा भी कमी ना होने पाए और वो जो भी पूरे दिन खाए पिए आसानी से हजम कर सके।
और गाइज आपको गर्मी में अपने खरगोश को थ्री परसेंट से ज़्यादा पैलेट्स वगैरह नहीं खिलाना चाहिए। और गाइज खरगोश को क्या क्या और कितनी मात्रा में खिलाना चाहिए, इस पर भी हमने वीडियो बनाया हुआ है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जाकर देख सकते हैं। नंबर फोर, अगर आपकी मादा खरगोश प्रेग्नेंट है और ज़बरदस्त गर्मी है तो आप अपने खरगोश को हरी घास और हे देने के साथ साथ पानी वाला फल फ्रूट ट्रीट तो देंगे ही, लेकिन आपको उसे एक एम एल कैल्शियम भी देते रहना है। उसे खाने पीने की चीज़ों को देने के साथ साथ ज़्यादा से ज़्यादा शांत माहौल देना और 25% टेम्परेचर तक ही उसे रखने की कोशिश करना है। और जहां शिकारी जानवर जैसे कुत्ता, बिल्ली, नेवला, सांप ऐसे तमाम प्रकार के शिकारी जानवर ना आते जाते हों, वैसे ही जगह उसे रखना है, जिससे वो पूरे दिन निडर होकर बेखौफ होकर अपने पैर लंबे करके सो सके और अपने आप को रिलैक्स कर सके और साथ में ज़्यादा से ज़्यादा अच्छे तरीके से अपना डाइट मेंटेन कर सके, जिससे समय आने पर वो हेल्दी और स्वस्थ बच्चों को भी जन्म दे पाएगी। और गाइस गर्मी में हमेशा आपको इस बात का ध्यान रखना है कि आपकी प्रेग्नेंट खरगोश को बहुत ज़्यादा दौड़ाना बिल्कुल भी नहीं है, नहीं तो वो जल्दी से थक जाएगी और ज़्यादा दौड़ने की वजह से उसके पेट में बच्चों पर भी काफ़ी असर होगा। और गाइस प्रेग्नेंट khargosh की देखभाल कैसे करें, इस पर भी हमने एक बहुत ही अच्छा वीडियो बनाया हुआ है, इसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जाकर देख सकते हैं। और गाइस भयंकर गर्मी में आप अपने खरगोश को कभी भी ट्रैवल कराने से बचें और सुबह और शाम के अलावा उन्हें कभी भी पार्क वगैरह में अपने साथ ना ले जाएं, नहीं तो आप भले ही उन्हें कहीं छाया में रखेंगे जहां धूप नहीं होगी, लेकिन उनको फिर भी आसानी से हीट स्ट्रोक या लू लग सकती है। तो गाइज हमने जो भी बताया है, अगर इसी तरीके से आप पूरे दिन भयंकर गर्मी में अपने खरगोश को रखते हैं और खिलाते पिलाते हैं तो आपको अपने खरगोश को लेकर कभी भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। और गाइज अगर आप एक पेट Rabbit लवर हैं और आप अपने खरगोश की पूरी तरह से देखभाल करते हैं तो ये वीडियो बिना स्किप किए पूरा देख लेना, आपकी सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। और गाइज Rabbit से रिलेटेड किसी भी अन्य जानकारी के लिए आप हमें कमेंट कर सकते हैं, हम आपके कमेंट का रिप्लाई देने की और आपकी हेल्प करने की पूरी कोशिश करेंगे। और गाइज आप हमें इंस्टाग्राम पर भी कमेंट कर सकते हैं, हम कुछ घंटों के अंतराल पर या देर सवेर आप, आपको रिप्लाई ज़रूर देंगे। तो गाइज मुझे लगता है कि अब आपकी कमेंट का रिप्लाई आपको मिल गया होगा और आपके सारे डाउट क्लियर हो गए होंगे कि खरगोश को पूरे दिन गर्मी में क्या-क्या खिलाना चाहिए, उन्हें कैसे रखना चाहिए, उनकी देखभाल कैसे करनी चाहिए, सब कुछ क्लियर हो गया होगा। और गाइज हम आपको जो घास खाते हुए खरगोश को दिखा रहे हैं, ये दूबा घास है, आप इसको आसानी से कहीं से भी परचेस कर सकते हैं। गाइज अगर ये घास आप खिलाते हैं गर्मी में, आसानी से आपको ये मिल भी जाएगा और साथ में ये घास आपके खरगोश के लिए बहुत ही सेफ है। और गाइज गर्मी से khargosh ki dekhbhal कैसे करें, गर्मी में खरगोश के बच्चों की देखभाल कैसे करें, खरगोश को गर्मी और हीट स्ट्रोक लगने से कैसे बचाएं, इस सब पर भी हमने वीडियो बनाया हुआ है, जिसका लिंक मैं सीरियल वाइज डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप जाकर देख सकते हैं।
तो गाइस फटाफट एक बार और रिवाइंड कर देता हूं कि आप ज़बरदस्त गर्मी में हमेशा अपने खरगोश को बहुत ज़्यादा थर्टी डिग्री तक के ही टेम्परेचर पर रखने की कोशिश करें और हरी घास और हे 80 से 85 परसेंट तक दीजिए और इसके साथ पानी वाला फल, फ्रूट, ट्रीट, हरी सब्जियां, हरी पत्तियां वगैरह 20 परसेंट ज़रूर खिलाइए। और साथ में पूरे दिन अपने खरगोश के पास आपको जब भी टाइम मिले साफ पानी रखते रहिए, जिससे वो बराबर पानी पी सके और अपने आप को लू लगने से और हीट स्ट्रोक लगने से बचा सके
और गर्मी में पूरी तरह से सेफ रहे।
तो गाइज I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो एक लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए। आपके यार दोस्तों के पास भी Rabbit है तो उन्हें भी शेयर कीजिए, जिससे जानकारी उनको भी मिल सके। तो चलिए गाइज मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक आप अपने पेट Rabbit के साथ स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, उन्हें गर्मी से और हीट स्ट्रोक लगने से बचाते रहिए, उनको ज़्यादा से ज़्यादा पानी पिलाते रहिए। अपना प्यार और सपोर्ट ऐसे ही बनाए रखिए, हमारे चैनल से जुड़े रहिए। हम आपके लिए ऐसे ही हेल्पफुल, जेन्युइन और नॉलेजेबल वीडियोज़ लेकर आते रहेंगे। आपको स्क्रीन पर दो वीडियो शो हो रहा है, देख लीजिए, हो सकता है आपकी कोई हेल्प ही हो जाए। जय हिंद।